निवेश अगर सही हो तो आप हर तरह के आर्थिक लक्ष्य को और हर तरह के आर्थिक सपने को पूरा कर सकते हैं, बशर्त है जैसा मैंने पहले कहा निवेश रणनीति सही हो। कैसे आपको अपने लिए सही निवेश रणनीति का चुनाव करना चाहिए, यही बताते हैं आपको हम इस शो में। आप देख रहे हैं ET Money बनो अपना फाइनेंस मिनिस्टर, मैं हूं आपके साथ कविता थपलियाल। शो की शुरुआत करते हैं, देखते हैं क्या है खास आज ऑन द शो. बाजार में चल रही थीम पर आए थीमैटिक फंड में कैसे बनाए मुनाफे की रणनीति, बताएंगे आपको आज। फाइनेंशियल पोर्टफोलियो में कैसे अपनाएं एसेट एलोकेशन स्ट्रैटेजी, क्यों जरूरी है एसेट एलोकेशन के तहत निवेश करना और निवेश में बदलाव करना। रिटायरमेंट के बाद एक मुश्त निवेश कैसे और कहां करें जिससे बनी रहे आपकी आमदनी, जानिए एक्सपर्ट से। और साथ ही आपको बताएंगे कैसे बनाएं एक संतुलित निवेश पोर्टफोलियो। आप अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। जी हाँ, ET Money बनो अपना फाइनेंस मिनिस्टर में अपने सवाल पूछने के लिए व्हाट्सएप करें nine six one nine eight seven three five six seven पर। जब भी बाजार की चाल में तब्दीली आती है, कोई ना कोई थीम निवेश के लिहाज से इंटरेस्टिंग लगती है। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि आपको अपने पोर्टफोलियो में थीमैटिक फंड्स का तड़का डाल देना चाहिए, तो क्या वाकई ऐसा करना चाहिए आपको? इससे कितना जोखिम बढ़ता है, इससे कितना मुनाफा होता है, और क्या वाकई यहाँ पे ऐसे निवेशक हैं जो कि थीमैटिक फंड को पोर्टफोलियो में डालने के लिए तैयार है? इसी पर बारीकी से बात करेंगे और एक ख़ास पेशकश आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं, जहाँ पर मैंने बात की है Mirae Asset AMC के head ETF sales Umesh Daila से। सुनाते हैं आपको इस बातचीत के अंश। आज ऊपर बात करेंगे थीमैटिक फंड्स की। लगातार हम दर्शकों के सवालों के जरिए इस पर सलाह आपको दिलाते रहते हैं एक्सपर्ट द्वारा, लेकिन एक बार फिर से थीमैटिक फंड्स की क्लासरूम करते हैं, जहां पर आपको बताते हैं कि क्या आपको थीमैटिक फंड खरीदना चाहिए, खासतौर से तब जब आप एक फ्रेश इन्वेस्टर हो या केवल एक मंझे हुए निवेशक को पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करने के लिए थीम बेस्ड फंड को अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। इस पूरी चर्चा पर विस्तार से बात करेंगे। मेरे साथ खास मेहमान भी जुड़ गए हैं, Mirae Asset एएमसी के head ETF products Umesh Daila. स्वागत है आपका उमेश जी इस खास पेशकश में। तो जैसे कि बारीकी से और बहुत ही बेसिक सवाल पूछना चाहूँगी, थीमैटिक फंड्स किन्हें कहते हैं?
Ji first of all thanks for having me here. So Kavita, actually themes की जहाँ तक हम बात करते हैं तो जब भी हम निवेश की बात करते हैं, अभी तक सारा निवेश होता है आप एक पर्टिकुलर कंपनी या सेक्टर में निवेश करते हो। जहाँ हम थीम्स की बात करते हैं तो वो इन चीज़ों से थोड़ा सा एक स्टेप ऊपर होता है, जहाँ पूरा इकोसिस्टम, पूरा आप जो लॉन्ग टर्म जो ट्रेंड्स होते हैं जो आज चल रहे हैं या जो फ्यूचर में हमें लगता है कि इवॉल्व होंगे, उन ट्रेंड्स में आप इन्वेस्ट करते हो। तो वो निवेश जो होता है वो उन थीम को, थीम्स को कवर करते हैं। जैसे कि बात करें इंडिया में आपके पास कंजम्पशन है, मेक इन इंडिया, ये थीम्स हैं जो ऑलरेडी इंडिया में है। ग्लोबली भी ऐसी थीम्स हैं जैसे आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल है, एआई है विच इज़ जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये इस तरीके की थीम्स हैं जो धीरे धीरे इवॉल्व हो रही हैं। निवेशक क्या कर रहा है स्पेशली जो इन तरीके इन थीम्स में निवेश कर रहा है, क्योंकि ये फ्यूचर के लिए फ्यूचर रेडी थीम्स हैं और वो उस चीज़ को कैप्चर करना चाहते हैं। अगर हम एयूएम की बात करें ग्लोबली तो 2021 दिसंबर तक कुछ अराउंड 806 बिलियन डॉलर के आसपास का एयूएम ऑलरेडी हो चुका है। तो ये थीम्स जो है धीरे धीरे पॉपुलैरिटी जो है वो गेन कर रही है।
तो तो अगर इस तरह के फंड्स की मैं बात करूं तो क्या ये ग्लोबली ज़्यादा प्रसिद्ध हैं? क्योंकि भारत में इनका चलन शुरू हो रहा है, अब शायद जोर पकड़ने में थोड़ा समय और लग जाए, लेकिन ऐसा नहीं है कि रुचि नहीं है, दिलचस्पी नहीं है, वो बिल्कुल है। लेकिन अगर आप कोई थीम बेस्ड फंड ले रहे हैं तो क्या उसका एक्सपोजर ग्लोबली होना चाहिए, क्या ये बेहतर है?
देखिए, जैसा कि मैंने कहा इंडिया के अंदर भी थीम्स हैं बट बहुत ही लिमिटेड स्कोप है अभी तक, लेकिन ग्लोबली कुछ ऐसी थीम्स हैं जो धीरे धीरे इमर्ज हो रही हैं और ग्लोबल निवेशक का काफ़ी रुझान इन तरफ, इन स्कीम्स की तरफ बढ़ा है। जैसे कि अगर अगर हम इन मैन्युफैक्चरर की भी बात करें तो 2021 के अंदर हम बात करें तो कुछ 475 नए थीमेटिक फंड ग्लोबली लॉन्च हुए हैं। और अगर हम ओवरऑल मैन्युफै हाँ ओवरऑल थीम के ऊपर मैन्युफैक्चरर से अगर हम पूरे लिस्टेड स्पेस की बात करें ईटीएफ के अंदर तो आज की डेट में हज़ार से ऊपर ईटीएफ ऐसे हैं जो ग्लोबली लिस्टेड हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट थीम्स के ऊपर बेस्ड हैं।
केवल मैन्युफैक्चरिंग, अच्छा।
तो ग्लोबली अगर हम बात करें इंडिया के बाहर तो थीम्स की का चलन थोड़ा ज़्यादा है। निवेशक जो है वो अपने ट्रेडिशनल निवेश जो करते आए हैं सेक्टर बेस्ड, उससे बढ़ के अब धीरे धीरे थीम्स की तरफ बढ़ रहे हैं। इंडियन निवेशक भी अब धीरे धीरे ग्लोबल फंड्स की तरफ या ग्लोबल थीम्स की तरफ अग्रसर हो रहा है और उन थीम्स में अपना इंटरेस्ट दिखा रहा है।
तो क्या इन फंड्स में हम पैसिव तरीके से निवेश करें तो ज़्यादा फायदेमंद होगा या एक्टिव?
देखिए, पैसिव के क्या हैं कुछ फ़ायदे हैं जो मैं I just talk about those. जैसे सबसे सबसे पहला फ़ायदा क्या होता है कि जब आप पैसिव में निवेश करते हैं तो आपको एक रूल बेस्ड investment मिलता है जो कि एक एक रूल पे बेस्ड होता है जिसके पीछे एक लॉजिक होता है।
दूसरा क्या होता है, जैसे कि एक्टिवली मैनेज फंड्स में आपको पोर्टफोलियो का अगर आपको चेंजेस देखने हैं या पूरा पोर्टफोलियो देखना है तो आपको एक सर्टेन टाइम पीरियड तक वेट करना होता है। उसके बाद जब एएमसी उस पोर्टफोलियो को रिलीज़ करती है तब आप देख पाते हैं। पैसिवली मैनेज फंड के केस में आपको पोर्टफोलियो का डिस्क्लोजर जो है वो टाइम टू टाइम मिलता है, आप जाके इंडेक्स का पोर्टफोलियो देख सकते हैं, वो भी आपको मिलता है। और ऑब्वियसली तीसरा और वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, कॉस्ट। जब आप पैसिव फंड में निवेश करते हैं, क्योंकि यहाँ पे पूरा रूल बेस्ड है, पूरा निवेश किसी फंड मैनेजर की ज़रूरत नहीं है to take a active call, तो आपका कॉस्ट जो है वो काफ़ी कम हो जाता है, जो निवेशक के पोर्टफोलियो के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो ये तीन चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से मेन मेन जिसकी वजह से निवेशक जो है वो पैसिव को अपने पोर्टफोलियो का पार्ट बना सकता है। और जब पैसिव निवेशक के पोर्टफोलियो में आता है, चूँकि उसकी कॉस्ट कम है तो ओवरऑल उसके पोर्टफोलियो की कॉस्ट जो है वो भी कम हो जाती है। तो which is which is a good thing पूरे रिटर्न के पर्सपेक्टिव, क्योंकि जब कॉस्ट नीचे जाएगी तो आपके रिटर्न में ही ऐड होगी। तो उस तरीके से passive is a good, I think मैं कहूँगा एक अच्छा ऑप्शन है। और स्पेशली थीम्स में पैसिव के अंदर काफ़ी अच्छे और यूनिक प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं।
तो उमेश, आ, कुछ इम्पॉर्टेंट और पॉपुलर थीम्स के बारे में बात करते हैं, क्योंकि महामारी के बाद हमने देखा कि बहुत सारी एएमसीज ने बहुत सारे इनोवेटिव प्रोडक्ट्स लॉन्च किए, आपका भी उसमें से एक रहा है, तो आ, या उससे पहले था मेरे ख्याल से थोड़ा। मुझे ये बताएं कि आ, जब पॉपुलर थीम्स की हम बात करते हैं तो भारत में और भारत के बाहर किस तरह की थीम्स महामारी के बाद पॉपुलर हुई हैं?
देखिए, महामारी के बाद जैसे काफ़ी थीम्स आई हैं जो काफ़ी पॉपुलर हुई हैं, जैसे कि वर्क फ्रॉम होम, जिसमें कि एआई आ जाता है, artificial intelligence related, cloud computing, electric vehicle is something which is जो काफ़ी काफ़ी पसंद किया जा रहा है ग्लोबली। और अगर हम बात करें, और वो हमको नंबर्स में दिख भी रहा है।
हम्म
जैसे अगर आप अभी बात करें 2018 के अंदर जितनी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल, जो भी ओवरऑल व्हीकल सेल हुए ग्लोबली, उसमें से दो पॉइंट दो दशमलव दो प्रतिशत जो थे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल सेल हुए।
ओके।
लेकिन वो नंबर 2021 में बढ़ के आठ आठ दशमलव छः प्रतिशत हो गया, which is around six point five million.
हम्म
So वो टारगेट ये है कि 2030 तक वो 31 से 48 बिलियन मिलियन के आसपास, सॉरी, के आसपास का नंबर होगा। तो जैसे सेल बढ़ रही है, इसका मतलब निवेशक का रुझान as a as a consumer also वो लोग उस प्रोडक्ट को लाइक कर रहे हैं, और सिमिलरली investment के लिए भी इस तरीके के प्रोडक्ट्स में काफ़ी रुझान आया है।
हम्म
जैसे कि अब अगर हम 2021 के एंड की बात करें तो overall AUM of this electric vehicle segment का अगर फंड्स की बात करें कुछ 28 बिलियन डॉलर के आसपास का एयूएम है।
हम्म
So which says that investors जो हैं वो धीरे धीरे इस पर इस थीम की ओर भी बढ़ रहे हैं।
आ रहे
तो बाकी सब थीम्स में ये भी एक थीम है जो स्लोली और ग्रेजुअली इन निवेशक के पोर्टफोलियो में एंट्री कर रही है।
हम्म, तो डाइवर्सिफाई करने के लिहाज से ये एक बहुत बेहतरीन ज़रिया है, लेकिन आ, कोई ऐसा निवेश जिसमें रिस्क ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता। जोखिम का आकलन हम थीम बेस्ड फंड्स में कैसे करें?
देखिए, जोखिम की जहाँ तक बात है, चाहे वो एक्टिव प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो पैसिव प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो थीम हो या ब्रॉड, हर हर फंड में, हर प्रोडक्ट में जोखिम होता है।
हम्म। हम्म।
जोखिम का लेवल अलग अलग हो सकता है। हमारा मे, मेरा कहना ये होगा कि जब भी आप किसी थीम बेस्ड फंड में जाएं तो आपको उस थीम के ऊपर अगर आपको कन्विक्शन है, अगर आपको विश्वास है कि ये थीम आगे बढ़ेगी और आप उस थीम को बेहतरीन बेहतरीन तरीके से समझते हैं, तो आपको उस तरीके की थीम में पाँच से दस प्रतिशत आपके पोर्टफोलियो का एक्सपोजर करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके आगे एक्सपोजर नहीं करना चाहिए क्योंकि रिस्क हमेशा रहेगा।
ओके, नहीं रहेगी।
Comparative to broad based fund, जैसे कि large cap small cap funds के कंपैरिजन में या फ्लेक्सी कैप फंड्स के कंपैरिजन में, थीमेटिक फंड्स में रिस्क थोड़ा सा कई बार देखा गया है कि ज़्यादा होता है, क्योंकि वहाँ पे आप एक पर्टिकुलर इकोसिस्टम को ट्रैक कर रहे हो, तो वो बहुत ही ज़रूरी है किसी भी थीम में जाने से पहले उसका पूरा आकलन करना।
हम्म। आखिरी सवाल, पोर्टफोलियो एलोकेशन में एक तो आपका कोर investment होगा जो कि आप लार्ज, मिड, स्मॉल और डाइवर्सिफाइड तरीके से कर सकते हैं। थीमैटिक फंड्स को मुझे अगर प्लेस करना हो तो मेरा एलोकेशन कितना होना चाहिए?
देखिए, पोर्टफोलियो के अंदर अगर ओवरऑल उसमें भी तीन चार तरीके का एक्सपोजर होता है। जैसे आप ओवरऑल पोर्टफोलियो, अगर एक निवेशक जो भारत में बैठा है उसका कितना प्रतिशत भारत में होना चाहिए, कितना प्रतिशत बाहर होना चाहिए, जो बाहर जो जो भी प्रतिशत वो करेंगे उसका कुछ पाँच परसेंट से दस प्रतिशत अगर वो ग्लोबल थीम में डाल रहे हैं तो कर सकते हैं।
हम्म। होना चाहिए।
ओवरऑल पोर्टफोलियो पर्सपेक्टिव में पाँच से दस प्रतिशत पूरे पोर्टफोलियो का वो थीम्स के अंदर एक्सपोजर ले सकते हैं।
हम्म।
मेरा सजेशन रहेगा इसके आगे एक्सपोजर अगर आपको लेना है तो या अपने एडवाइज़र से कंसल्ट करें या उस थीम को भली भांति समझ लें और उतना पेशेंस आप में होना चाहिए।
समझ लें। हम्म, और ये आप तभी करें जब आपके पास एक कोर पोर्टफोलियो ऑलरेडी तैयार हो। बहुत बहुत धन्यवाद उमेश, समय निकाला हमसे बात की।
Thank you.